दोस्तो बोट के वेव कॉल स्मार्ट वाच में आपको मिल जाता है Bluetooth कॉलिंग का फीचर इसी के साथ ही आप इसमें Music का भी मजा ले सकते हैं इसकी Sound Quality काफी जबदस्त है और इसे स्मार्ट वाच में आपको कैमरे का भी फीचर मिल जाता है तो वीडियो में मेरे साथ लाश्ट तक पने रहें तो चलिए बिना देर किये हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले बोट की बजट फ्रेंड वाच की बॉक्स डिटेल को चान लेते हैं बॉक्स में सबसे उपर लिखा हुआ है वेव तो वीव कॉल और सइड में यहां पर बोट का लोगो दिये हुए है बॉक्स के एड में यहां पर लिखा हुए Bluetooth Calling तो इसमें आपको bluetooth calling भी मिल जाती है और box के back side पे यहाँ पे इसके काफी सारे features दिये गए हैं जैसे कि आपको इसमें 1.69 इंच का HD display मिल जाता है ये smart watch IP68 dust, sweat and splash resistant है और भी इसमें काफी सारे features हैं जो कि आगे वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हैं box में नीचे की side में यहाँ पे product details दी गई है और box पे इसकी MRP 7,990 रुपीज लिखी हुई है लेकिन boat ने इस smart watch को under 2,000 लॉंच कर दिया है तो चलिए अब फटाफट इस box को भी open करके watch को बाहर निकाल लेते हैं So friends मैंने box को open कर लिया है और box में सबसे उपर आपको watch देखने को मिल जाती है तो चलिए watch को हम बाहर निकाल लेते हैं और इसे side में रखके देख लेते हैं कि box में और क्या क्या है Box में आपको एक boat head का sticker मिल जाता है इसमें आपको एक magnetic charging cable भी मिल जाती है जिससे कि आप अपनी smart watch को charge कर सकते हैं ये smart watch देड़ गंटे में fully charge हो जाती है इस smart watch में आपको 7 days का battery backup मिल जाता है लेकिन अगर आप Bluetooth calling के साथ ये watch को use करते हैं तो आपको केवल 2 दिन का battery backup मिलेगा इसके अलब बॉक्स में मिल जाता है आपको एक user manual और इसके साथ आपको मिल जाता है एक warranty card तो इस smart watch में आपको एक साल की warranty मिल जाती है तो चलिए watch के ओपर से ये packing भी निकाल लेते हैं तो आपको कुछ इस तरह की smart watch देखने को मिल जाती है watch के strap पे आपको यहाँ पे board का logo देखने को मिल जाता है side में यहाँ पे एक button दिया हुआ है जिससे की आप watch को operate कर सकते हैं और इधर side पे आपको microphone मिल जाता है तो आप चाहें तो इनको change भी कर सकते हैं और इसमें आपको 2.5D card glass मिल जाता है तो चलिए इस watch को operate करके भी देख लेते हैं button को press करते हैं यह watch on हो जाती है आप देख सकते हैं कि इस watch की screen कुछ इस तरह से दिखती है watch को उपर की तरफ swipe करने पर यहाँ पे sports का data show हो रहा है तो आप चाहें तो इसमें अपने sports की activity को track कर सकते हैं उसके अलावा आप यहाँ पे अपना heart rate चेक कर सकते हैं तो इस watch में लगबग-लगबग accurate data show होता है बस एक या दो number का ही फरक होता है उसके अलावा आप इसमें अपनी sleep भी चेक कर सकते हैं कि आपको कितनी light sleep आई है और कितनी deep sleep आई है इसमें आपको weather का भी feature मिल जाता है तो आप इसमें weather information भी चेक कर सकते हैं इसमें Bluetooth calling का भी feature है इसमें आपको dial की pad मिल जाता है और इस side button से आप Bluetooth call को enable और disable भी कर सकते हैं इस smart watch से आप music भी enjoy कर सकते हैं और यहाँ पे music के कुछ functions भी दिये गए हैं जिसमें आप next, previous कर सकते हैं play and watch कर सकते हैं और volume को भी up and down कर सकते हैं watch को left side करने पर भी काफी सारे features से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं सबसे उपर आपको यहाँ पे sports का feature देखने को मिल जाता है तो sports के अंदर आपको यहाँ पे 10 तरह के features मिल जाते हैं तो इसमें आप walk, run, cycling, climbing, yoga, basketball, football, badminton, rope, skipping और swimming का data track कर सकते हैं next आपको इसमें breathe का भी feature मिल जाता है इसके अलावा आप इसमें अपना heart rate चेक कर सकते हैं sleep count कर सकते हैं इसमें आप oxygen level चेक कर सकते हैं इसमें stop watch का feature है find phone का भी इसमें feature आपको देखने को मिल जाता है watch को right swipe करने पर यहाँ पे आपको message के notification शो हो जाएंगे तो आप यहाँ से message को check कर सकते हैं watch को नीचे की तरफ swipe करने पर भी आपको यहाँ पे काफी सारे features देखने को मिल जाते हैं इसमें आपको brightness का भी feature मिल जाता है तो आप brightness को कम्याज ज़्यादा कर सकते हैं इस watch को display काफी ज़्यादा अच्छा है तो outdoor में भी आपको इस watch को यूज करने पर कोई भी problem नहीं होती है इसमें आपको do not disturb का भी option मिल जाता है इस smart watch में आपको find phone का भी option मिल जाता है आपके भी दिखाती हूं तो इस smart watch की sound quality भी काफी ज़्यादा जबदस्त है watch को mobile से connect करने के लिए आपको both wearable app download करने होगी तो मैंने यहां पर पहले से इसे install कर रखा है तो इस आपके ज़्यों mobile में भी आप watch का सारा data track कर सकते हैं इस smart watch में आपको काफी सारे watch faces भी मिल जाते हैं तो यहां पर आपको custom watch faces देखने को मिल जाएंगे तो आप watch में अपने watch faces को यहां से change भी कर सकते हैं तो यहां पर मैंने third number वाला watch face select किया है तो आप देख सकते हैं कि watch में watch face change हो चुका है आप इसमें custom watch faces भी create कर सकते हैं और यहां पर आपको cloud watch faces भी मिल जाते हैं और जब यह आपका heart rate read कर लेता है तो इसमें vibration होता है तो आप देख सकते हैं कि मेरा heart rate यह 81 bpm बता रहा है तो अब हम बात करते हैं कि हमें यह smart watch क्यों खरीदनी चाहिए तो इस smart watch में आपको under 2000 bluetooth calling मिल रही है और इस watch का जो UI है वो बहुत ही ज़्यादा soft है इसमें कोई भी lag देखने को नहीं मिल रहा है अगर यह smart watch 2000 से ज़्यादा रुपए के मिलती तो आप दूसरे brand की watches के बारे में भी consider कर सकते हैं लेकिन 2000 से कम range में यह board की smart watch काफी ज़्यादा सही है तो इसे आपको definitely purchase करना चाहिए इस watch का buy link में आपको description box में दे दूँगी आप महां से इसे purchase कर सकते हैं आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को like करें और मेरे चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन को press करके all के button पे click जिसे के मेरे वीडियो के सभी notifications आप सभी तक पहुच सके मैं मिलती है आप सभी से अपने next वीडियो में thanks for watching